Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे MIDHANI Mishra Dhatu Nigam limited MDNL की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के online form fill up process के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो नोटिफिकेशन मिधानी एमडीएल में निकाली गई है, ये फ्रेंड्स आपके वेरियस नॉन एजुकेटिव पोस्ट के लिए है, जिसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं चार नौ दो हज़ार इक्कीस से अठारह नौ दो हज़ार इक्कीस तक। तो फ्रेंड्स, इस वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर, वहां पर जाकर आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको post name, number of post और आपकी जो मैक्सिमम एज है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। आप जिस भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और ये फ्रेंड्स यहाँ पर जो वैकेंसीज की एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। साथ में फ्रेंड्स आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको अप्लाई का लिंक भी मिल जाएगा, नोटिफिकेशन मिल जाएगा, वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। तो आप डिटेल्स को वेरीफाई कर लें, चेक कर लें। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं MDNL MIDHANI recruitment 2021 non executive post के लिए, तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। बात करते हैं फ्रेंड्स इस वीडियो में फॉर्म फिलअप प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो फ्रेंड्स ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है जहां से आप इसमें आवेदन करते हैं recruitment of non executive post के लिए। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन है, अप्लाई का, लॉगिन का और आप यहाँ पर डिपार्टमेंट का जो वैकेंसीज की डिटेल है वो आप चेक कर पाएंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं अप्लाई मिधानी पोस्ट के लिए। आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आपके सामने इस तरह का पोर्टल ओपन होगा। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको रजिस्ट्रेशन पेज में आपको आपकी बेसिक जानकारी फिल करनी है, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको देना है आपकी यूज़र आईडी, तो आपकी जो भी यूज़र आईडी है वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं और ये फ्रेंड्स आपके एक्टिव एंड वैलिड होनी चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपका पासवर्ड का। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर पासवर्ड जनरेट करना है। अब पासवर्ड फ्रेंड्स आप कैसा भी यहाँ पर जनरेट कर सकते हैं। कोशिश कीजिए अल्फा न्यूमेरिकल पासवर्ड आप बनाएं, मतलब अल्फाबेट भी हो और न्यूमेरिकल वैल्यू भी आपकी उसमें हो। इसके बाद एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको सेलेक्ट करना है। आपको पोस्ट कैटेगरी यहाँ पर दी गई है, आप इनमें से जिस भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, आप उस पोस्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको पोस्ट नेम मिलेगा, तो आप पोस्ट नेम सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आपको देना है आपका सरनेम, तो आपका जो सरनेम है वो आपको यहाँ देना है और उसके बाद आपका जो नाम है वो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका नेक्स्ट ऑप्शन आपके जेंडर का है, जेंडर सेलेक्ट कीजिए। आपका जो डीओबी है मीन्स डेट ऑफ बर्थ है, आप इस कैलेंडर पर क्लिक करके आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपको डेट, मंथ एंड ईयर आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद यहाँ पर आपको देना है आपका फादर नेम और इसके बाद आपको देना है यहाँ पर मदर नेम। ये एंटर करने के बाद आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी होगी, general, SC, ST, OBC, EWS जो भी आपकी कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं।
अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पर बताना है आप नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं या फिर आप क्रीमी लेयर में आते हैं, तो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो यस कर सकते हैं। Type of disability, percentage of disability आपको बतानी होगी, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। आपका रिलीजन आपको सेलेक्ट करना है, स्टेट ऑफ डोमिसाइल आप कहाँ के निवासी हैं वो आपको बताना होगा। आपका नियरेस्ट रेलवे स्टेशन कौन सा है, आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर क्या है, ये आप यहाँ फिल करेंगे। इसके बाद अगर रजिस्टर है एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज, अगर आपने जिले के रोजगार कार्यालय में रजिस्टर है तो आप यस कर सकते हैं। अपने रजिस्ट्रेशन नंबर को, किस स्टेट से रजिस्टर्ड है, किस डिस्ट्रिक्ट से रजिस्टर्ड है, उसकी जानकारी आपको देनी होगी, नहीं तो आप इसमें नो कर सकते हैं। मिधानी रेफरेंस नंबर अगर आपका है, आपके पास कोई रेफरेंस नंबर है मिधानी एमडीएल में वर्क करने का, तो आप उसकी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं, और अगर नहीं है तो आप इसे ब्लैंक छोड़ेंगे। एक्स सर्विसमैन अगर आप हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे। इंटरनल कैंडिडेट हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। अगर आप यहाँ पर देखिए जानकारी को यस करते हैं तो आपको यहाँ पर उससे रिलेटेड जानकारी प्रोवाइड करनी होगी। इसके बाद है स्टेट, आपका एड्रेस सेक्शन, तो आपका जो भी स्टेट है, आपका जो डिस्ट्रिक्ट है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। आपका हाउस नंबर क्या है, अगर हाउस नंबर नहीं है तो नॉर्मल आपका जो एड्रेस है वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। ये फिल करने के बाद आपको यहाँ पर मंडल देना है, मतलब आपकी तहसील या डिस्ट्रिक्ट आप दे सकते हैं। आपका जो सिटी है वो आपको यहाँ पर देना है। आपका पिन कोड आपको यहाँ पर फिल करना होगा। ये फिल करने के बाद जानकारी को वेरीफाई करने के बाद आप यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा सक्सेसफुल और आपको यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। आपकी जो active and valid mail ID से आपने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन किया है और उसके बाद जो पासवर्ड आपने बनाया होगा स्टार्टिंग में और जो ये कैप्चा कोड आपको दिया गया है, ये कैप्चा कोड फिल करने के बाद आप फ्रेंड्स यहाँ से इसे सबमिट करके लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा और ये है आपके एडिट या अपडेट का। तो जो आपने प्रोफाइल आपने बनाई है थोड़ी देर पहले, उस प्रोफाइल में अगर आप रजिस्ट्रेशन में कुछ एडिट करना चाहें तो आप कर सकते हैं। इस पर आप क्लिक करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने हर एक ऑप्शन के सामने देखिए एडिट का ऑप्शन आ जाता है। आपको एक्सपीरियंस आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, आपकी जो डिटेल्स हैं, अपलोड्स हैं, उसको आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अब जैसे सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आपकी क्वालिफिकेशन ऐड करनी है तो आप यहाँ पर ऐड न्यू पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपका क्वालिफिकेशन सेक्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए नेम ऑफ द कोर्स में सबसे पहले एंट्री करेंगे एसएससी की। इसके बाद आपको एसएससी की एंट्री करनी है, आईटीआई है, डिप्लोमा है, ग्रेजुएशन है, उसकी जानकारी आप यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। अब ट्रेड या स्पेशलाइजेशन क्या है तो अपनी सब्जेक्ट्स के नेम आप यहाँ दे सकते हैं या फिर आप फ्रेंड्स यहाँ पर आप ऑल जनरल सब्जेक्ट्स की एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद आपके बोर्ड का या यूनिवर्सिटी का नाम आपको देना होगा। ड्यूरेशन ऑफ कोर्स क्या है वो आपको यहाँ पर देना है, तो आपका कोर्स का ड्यूरेशन क्या है। इसके बाद आपकी कंप्लीट है या कंटिन्यू है वो आपको बताना है। ईयर ऑफ पासिंग क्या है तो मंथ एंड ईयर आपको बताने हैं, तो आपने इसको कब पास किया है आप उसकी जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद आपका क्लास डिवीजन या परसेंटेज क्या है वो आपको बताना होगा।
इसके अलावा फ्रेंड्स पीसी ऑपरेशन ऐसे सब्जेक्ट आपने ग्रेजुएशन लेवल में पढ़ा है, आप यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद आपको सर्टिफिकेट अपलोड करना है एसएससी का, तो आप यहाँ पर ब्राउज पर क्लिक करेंगे, पीडीएफ फॉर्मेट में ये आप अपलोड कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर देखेंगे जो आपका क्वालिफिकेशन सेक्शन है, इसमें आपकी एसएससी की डिटेल आपकी आ जाएगी। ऐसे ही अब आप दोबारा से ऐड न्यू पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलते हैं मल्टीपल। अब आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका ऑप्शन यहाँ पर अप्रोप्रिएट है, जिसमें भी आप अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे आईटीआई है, एनएसी सर्टिफिकेट है, डिप्लोमा है, ग्रेजुएशन है, एनएसी या उसके इक्विवेलेंट है, या फिर कोई अदर डिग्री या डिप्लोमा है, बीई बीटेक है, एमबीए है, पीजी डिप्लोमा है, एमबीबीएस है, गेट का स्कोर कार्ड है, आपके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर जानकारी को फिल कर सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आपको नोटिफिकेशन को रीड आउट करना होगा। नोटिफिकेशन में फ्रेंड्स आपसे जो जानकारी मांगी गई है वो आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। अब यहाँ पर मान लीजिए आप आईटीआई की जानकारी फिल करते हैं या फिर डिप्लोमा की करते हैं, तो ट्रेड या स्पेशलाइजेशन आपको देना है, कितने साल का आपका ये ड्यूरेशन रहा है इसकी जानकारी आपको यहाँ पर देनी है, कंप्लीट है या कंटिन्यू है, आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है, तो सेम आपको यहाँ पर आपका जो ईयर ऑफ पासिंग है वो आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। आपका परसेंटेज क्या है, इसके अलावा यहाँ पर पीसी ऑपरेशन है सब्जेक्ट है या नहीं है, और इसकी भी मार्कशीट या सर्टिफिकेट आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अपनी क्वालिफिकेशन को ऐड करना होगा। अगर आप एक्स सर्विसमैन की जानकारी यहाँ पर फिल करना चाहें तो आप इसे भी कंफर्म कर सकते हैं। नीचे है आपका एक्सपीरियंस सेक्शन, तो आपको ऐड न्यू पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए जो आपको ये ऑप्शन दिया गया है, ये जो ऑप्शन है स्टार वाला, ये आपका मैंडेटरी है, मतलब ये आपको फिल करना जरूरी होगा। सबसे पहले है आपका डेजिग्नेशन, मतलब पोस्ट का नाम, किस पोस्ट पर आपने काम किया या काम कर रहे हैं उसकी जानकारी आपको देनी है। ऑर्गेनाइजेशन आपकी किस तरह की है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। आपके ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या है और ऑर्गेनाइजेशन कहाँ पर है आप उसकी जानकारी देंगे, पूरा एड्रेस आपको फिल करना होगा। ऑर्गेनाइजेशन का अगर मेल मेल आईडी या मोबाइल नंबर आपके पास है आप दे सकते हैं, नहीं तो आपकी जो मेल आईडी है वो ब्लैंक छोड़ेंगे और फोन नंबर आपको देना होगा। तो उस ऑर्गेनाइजेशन की ऑफिशियल वेबसाइट पर ये नंबर मिल जाता है और आपने वर्क किया है तो आपके पास वहाँ का कॉन्टैक्ट नंबर होगा, वो आप यहाँ फिल करेंगे। एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉयमेंट टाइप आपका कैसा था, फिक्स टर्म था या फिर परमानेंट था, ट्रेनिंग थे आप या अंडर थर्ड पार्टी थे, तो वो आप यहाँ पर बता सकते हैं। तो आप यहाँ पर अपने ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। सैलरी आपकी स्केल ऑफ पे थी या सीटीसी थी, तो वो आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा कि आपकी कौन सी सैलरी थी, किस तरह के आपको यहाँ पर पे स्केल मिलता था, वो आप यहाँ पर जानकारी दे सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर सैलरी की जानकारी आपको देनी होगी। तो यहाँ पर देखिए मंथली बेसिस सैलरी आपकी क्या थी वो आपको बताना है, मंथली डीए आपका क्या था, ग्रॉस सैलरी पर मंथ क्या थी, या लोअर या सेम या हायर स्केल आपका क्या था। ये तब एक्टिवेट होगा जब आपका सैलरी टाइप होगा स्केल ऑफ पे। और अगर आपका यहाँ पर है सैलरी टाइप ऑफ सीटीसी, तो सीटीसी पर एनम आपका क्या था, इसके अलावा मंथली आपको सैलरी कितनी मिलती थी, ये आपको यहाँ पर जानकारी प्रोवाइड करनी होगी। तो आपका जो सैलरी स्केल है, सैलरी पे टाइप है, उसके अकॉर्डिंग आपको जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड करनी होगी।
इसके बाद यहाँ पर है पीरियड ऑफ सर्विस, आपने कब से कब तक काम किया, तो जो ये काम है वो फ्रेंड्स आपकी क्वालिफिकेशन के बाद का होना चाहिए, तो वो आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर कब से कब तक में आप अपनी जो जानकारी है वो आप प्रोवाइड कर सकते हैं। मल्टीपल आपने काम किया है, मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशन में आपने काम किया है, तो आप मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशन की जानकारी भी यहाँ पर फिल कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आपके पास ईपीएफ या यूएन नंबर है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर उनकी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। अगर नहीं है तो आप नो कर देंगे, पर आपको उस कंडीशन में यहाँ पर रीजन भी बताना होगा कि किस रीजन की वजह से आपके पास पीएफ या यूएएन नंबर नहीं है। इसके बाद आप सर्विस में यहाँ पर हैं या नहीं है आपको बताना होगा। अगर आप सर्विस में हैं तो यस कर सकते हैं और रीजन फॉर लिविंग को फ्रेंड्स आप यहाँ पर ब्लैंक छोड़ सकते हैं। और अगर आप यहाँ पर सर्विस में नहीं है अभी तो आप रीजन बता सकते हैं क्यों आपने उस काम को छोड़ा। इसके बाद आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा पीडीएफ फॉर्मेट में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इसकी जानकारी प्रोवाइड करने के बाद आप नीचे आएंगे और यहाँ पर आपको अपलोड सेक्शन मिलता है, तो आप इस पर एडिट करेंगे। और यहाँ पर देखिए फोटोग्राफ, आपका डेट ऑफ बर्थ प्रूफ, मतलब आपके जो टेन की मार्कशीट या सर्टिफिकेट है वो आप अपलोड कर सकते हैं, caste certificate, disability certificate, reference certificate, ex serviceman certificate और आपका सीवी। सीवी मतलब है करिकुलम विटे मींस रिज्यूम, ये आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। आप पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करेंगे, फोटोग्राफ आपको जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करनी होगी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद जो जो आपका एप्लीकेबल है उसके बाद आपको व्यू पीडीएफ का ऑप्शन मिल जाएगा। फोटो आपकी यहाँ अपलोड हो गई है और इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर कंफर्म एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आपका प्रीव्यू सेक्शन मिल जाएगा। अगर आपको लगता है कोई आपकी गलती है तो आप बैक जाकर सही कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कोई गलती नहीं है, सब डिटेल सही है, तो आप यहाँ से डाटा को कंफर्म कर देंगे। कंफर्म करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको पेमेंट करना है। अगर आपका पेमेंट नहीं लगता आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग तो आपको यहाँ पर ये ऑप्शन नहीं मिलेगा, डायरेक्टली आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। अगर पेमेंट लगता है तो आप एग्री पर क्लिक करके प्रोसीड करेंगे पेमेंट करने के लिए और उसके बाद फ्रेंड्स बिल डेस्क ओपन होगा। क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और नेट बैंकिंग, इन तीन ऑप्शन का आप यूज़ कर सकते हैं। इनमें से कोई भी एक ऑप्शन का आप यूज़ करें, नेट बैंकिंग यूज़ करें या क्रेडिट कार्ड यूज़ करें या डेबिट कार्ड यूज़ करें, उसकी डिटेल्स को फिल करें और मेक पेमेंट पर क्लिक करें। जैसे ही आपका पेमेंट वेरीफाई होगा आप अपना फाइनल प्रिंट आउट निकालकर अपने पास रख पाएंगे फ्यूचर यूज़ के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। और पेमेंट अगर आपका वेरीफाई नहीं होता है, आपका जो अकाउंट से पेमेंट है वो डिडक्ट होता है पर वो वेरीफाई नहीं होता, उस कंडीशन में आपको वेट करना होगा और उसके बाद दोबारा से आप लॉगिन कर सकते हैं और अगर वो वेरीफाई हो जाएगा तो आपको अपना प्रिंट आउट का ऑप्शन जो है मिल जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको सारी प्रोसेस बताने की कोशिश की है कैसे आप MDNL MIDHANI का नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट का फॉर्म फिल कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है, आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel and last thanks for watching.